नमस्कार, आप देख रहे हैं ANS MEDIA GROUP। मैं एस के रंजन, उद्योग व्यापार की खास खबरों के साथ। दोस्तों, अभी मैं मौजूद हूं एशिया की सबसे बड़ी मसाला एवं मेवा मंडी खारी बावली में, और आज हमारे साथ विशेष में चर्चा करने के लिए हैं दिल्ली व्यापार मंडल के संस्थापक मनोज अग्रवाल जी। आइए इनसे बात करते हैं संस्था के बारे में। मनोज जी, ANS MEDIA में आपका स्वागत है।
नमस्कार रंजन जी।
दिल्ली व्यापार मंडल की स्थापना हाल फिलहाल में ही हुई है और आप उसके संस्थापक हैं। अपने मंडल के बारे में क्या कहेंगे?
दिल्ली व्यापार मंडल एक व्यापारियों का मंडल है जो व्यापारी की समस्याओं को देखता है। और अभी आपको पीछे पता लगा होगा कि बहुत चोरी की घटनाएँ हुई मार्केट के अंदर। वो लोग हमारे पास आए, हम लोग प्रशासन से मिले और उनकी घटनाओं को, जो घटनाएँ हो रही थी उनको लेकर के हम प्रशासन के पास गए और उन्होंने हमारी बात मान करके, जैसे हमारे माननीय अध्यक्ष विजेंद्र राणा जी लाहौरी गेट, जिनसे हमारे संबंध बहुत अच्छे हैं, उन्होंने कई तीन चार चोरी की घटनाएँ जो है मार्केट में पकड़ी और उनको अंदर भिजवाया और सारा माल बरामद किया और एक जगह तो उन्होंने नगद कैश भी बरामद कराया जो कि उनका आदमी लेकर के भाग गया था। इस विषय पे फिर हमने माननीय अध्यक्ष श्री विजेंद्र राणा जी को बुलवा करके, उनके साथियों को बुलवा करके ईश्वर भवन में एक समारोह हमने रखवाया। और हमारा निरंतर प्रयास यही रहेगा इस मंडल द्वारा कि हम ऐसे कार्य आगे करते रहें और लोगों का विश्वास हमारे प्रति बना रहे। हमारा जो ध्येय है वो व्यापारियों को ऊंचा उठाने का ध्येय है और व्यापारियों की समस्या सुन करके उनका निवारण कराने का ध्येय है हमारा।
मनोज जी, एशिया की सबसे बड़ी मेवा एवं किराना मंडी में आप बैठे हुए हैं। यहाँ बहुत सारी संस्थाएँ हैं। क्या ऐसी आन पड़ी दिल्ली व्यापार मंडल की स्थापना और इनमें कौन-कौन से लोग जुड़े हुए हैं, क्या कहेंगे?
दिल्ली व्यापार मंडल आपका अपना मंडल है और बहुत सारी संस्थाएँ हैं, उससे कोई मतलब नहीं है इस बात का। हर संस्था अपना काम करती है, हम अपना काम कर रहे हैं। लोग हमारे पास अपनी समस्या लेकर के आए, हमने उसका निवारण कर दिया। दिल्ली व्यापार मंडल की एक स्थापना हो गई। इसके अंदर हमारे माननीय ऋषि मंगला जी, प्रवीण कसेरा जी, मनोज अग्रवाल जो कि मैं खुद हूँ, हमारे दिनेश सिंगल जी और हमारे नीरज जैन जी, राजेश गुप्ता जी और जो हमारे मंडल के मुख्य संरक्षक हैं वो श्री नंद किशोर नंदू जी और गौरी शंकर जी और आपका रमेश गुप्ता किशमिश वाले और हमारे अशोक गुप्ता छोटू भाई, इन सब का सहयोग हमें प्राप्त है और हम इनके साथ मिलकर के आगे काम करने के लिए मार्केट में निरंतर खड़े रहेंगे। कोई समस्या आएगी व्यापारियों की तो हम उनके साथ खड़े हैं।
मनोज जी, अगर देखा जाए तो किराना मेवा व्यापारियों के सामने किस तरह की समस्याएँ आज के डेट में है और आगे आपकी इस मंडल का क्या एजेंडा है काम कराने का और जो समस्याएँ हैं उस पर क्या कहेंगे?
व्यापारिक जगत की बहुत सारी समस्याएँ होती हैं। कभी कोई माल चोरी हो गया, कभी कुछ हो गया, कभी आपस में विवाद हो गया, कभी कुछ हो गया। हम उन समस्याओं का निवारण करेंगे, जो हमारे पास आएगा उसका निवारण करेंगे हम लोग।
मंडल का आगे का मेमोरेंडम क्या है, किस तरह से काम करेगी, उस बारे में आप क्या कहेंगे?
जो व्यापारी अपनी समस्या लेकर के आएगा उसका निवारण करने की हम कोशिश करेंगे और हमारा एजेंडा यही है कि व्यापारी की समस्याओं को देखना और उसको निपटाना। और और जो हमारी व्यापारी लोग जो हमारे लिए समस्या लेकर के आते हैं और उनको हम सुनते हैं और प्रशासन भी जैस, जैसे हमने पीछे तीन चार कार्य करे, प्रशासन भी हमारे साथ है और प्रशासन कहता है कि आप हमारे साथ समस्या लाओ, हम आपका निवारण करेंगे।
और मनोज जी, ANS MEDIA से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।